कर्नाटक में पूर्व सीएम बीएस येदियुरप्पा सरकार के दौरान कोविड स्कैम होने की बात सामने आने के बाद से राजनीति गरमाई हुई है। विजयपुर से बीजेपी विधायक बसनगौड़ा पाटिल यत्नाल ने कर्नाटक में बीजेपी की सरकार के दौरान चालीस हजार करोड़ रुपए के कोविड स्कैम होने का आरोप लगाया है। बसनगौड़ा के इस दावे पर कर्नाटक के सीएम सिद्धारमैया ने गुरुवार को कहा कि यदि विधायक पाटिल की मंशा दोषियों को सजा दिलाने की है तो उन्हें स्कैम से जुड़े दस्तावेज जांच आयोग के सामने पेश करना चाहिए। वहीं कर्नाटक की मौजूदा सरकार में मंत्री प्रियंक खड़गे ने भी बसनगौड़ा पाटिल यत्नाल से घोटाले से जुड़े दस्तावेज सार्वजनिक करने को कहा है। उन्होंने कर्नाटक के लोगों को ध्यान में रखते हुए और उनकी सुरक्षा के लिए दस्तावेजों को सार्वजनिक किया जाए। इस बीच प्रदेश भाजपा महासचिव पी राजीव ने कहा कि प्रदेश अध्यक्ष बीवाई विजयेंद्र के नेतृत्व में हुई भाजपा पदाधिकारियों की बैठक में इस मुद्दे पर विस्तार से चर्चा हुई है। कर्नाटक बीजेपी ने कहा कि पार्टी की गरिमा को नुकसान पहुंचाने वाली गतिविधियों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। 26 दिसंबर को भाजपा विधायक यत्नाल ने आरोप लगाया कि येदियुरप्पा के नेतृत्व वाली पिछली भाजपा सरकार के दौरान कोविड के दौरान चालीस हजार करोड़ रुपए का स्कैम किया गया। विधायक ने येदियुरप्पा के बेटे पर भी घोटाले का आरोप लगाया। यत्नाल ने कहा कि यदि मुझे पार्टी से निकाला गया तो उन लोगों के नाम सामने लाएंगे जिन्होंने पैसा लूटा और कई प्रॉपर्टियां बना ली। बीएस येदियुरप्पा सरकार के दौरान चालीस हजार करोड़ का गबन किया गया है। उन लोगों ने प्रत्येक कोरोना मरीज के लिए आठ से दस लाख रुपए का बिल बनाया।